हैलो स्टुडर्स वेल्कम पेक टो आवर चैनल। स्वागत है आपका। I HOPE आप सब ठीक है शुरकषित होगे। स्टुडर्स क्या आपको याद है कि लाष्ट वीडियो में हमने क्या देखा था। YES याद आया आपको हमने देखा था प्राथना। है ना हमने प्रात्वना कितनी अच्छे से गाई थी और हमने एक सीख भी दी थी क्या सीख दी थी कि हमें इतना अच्छा जीवन जो भगवाल ने दिया है तो हमें रोज भगवाल को थैंक यू भूलना चाहिए दो हाथ जोड़ कर तो आगे के वीडियो में क्या था वो हमने यार करिया तो अब नेक्स्ट है 19 नमबर का और उसा नाम है तोता जिनके बारे में हम आज पढ़ेंगे तो रेडी हो ना आप येस तो जब आप सुबह उठते हो तो क्या आपने एक बात नोट की है कि सुबह कौन-कौन से चेंजिस होते है सुबह आपको किसकी आवाज सुनाई देती है सुबह कैसा वाता मरण होता है क्या आपने कभी नोट किया है नहीं किया होगा या फिर किया भी रोगा है ना हम कुछ कह नहीं सकते तो आपने सुना होगा कि जब सुबा उठते हो तो आवाज सुनाए देती है किसकी पंची होगी है ना लेकिन पंची कोई एक नहीं होता बहुत सारे होते है कवा भी होता है पोपट भी होता है पोपट यानी इंदी में तोता है ना येस तोता भी होता है और भी कई सारे फक्षियों होते हैं जिनकी आवाज हमें सुपर सुनने को मिलती है तो उनमें से एक पंची है जिसका नाम है तोता तो हमें तोते के बारे में आज पढ़ना है उससे पहले आपकी बुक में तोते के बारे में एक सुन्दर सा गीत है वो हम आज गाए है तो स्टुडर्स हम गाते हैं एक सुन्दर मज़र का गीत है वो हम आज गाते है हरे रंग का तोता हूँ पहाड उपर में रहता हूँ सारे फल में खाता हूँ, किसी के हाथ न आता हूँ, हरे रंग का तोता हूँ, चिडिया घर में रहता हूँ, डाली पर में चूल चूल कर सब का मन बहलाता हूँ ओके बच्चों, चलो मज़ा आया ना आप लोगों को, मेरे बाजू में अब देख सकते हो कि गाना दिया हुआ है, तो आपको वो भी घर पे एक बार गाना है, ओके तो बच्चों, हमने एक बार देखा गीत को गाना, है ना, तो हम अब एक बार उसको समझेंगे ओके बच्चों, तो रेडी हो ना, ओके, पहले लिखा है कि हरे रंग का तोता हूँ तो हरा मतलब कौन सा रंग, आपको याद आया, हरा रंग मतलब लिलो रंग, है ना, बच्चों, तो हम यहाँ पर लिखेंगे हरा मतलब लिलो रंग, ओके, तोते कौन, तोता जो होता है, वो पांचा रंग का होता है, हरे रंग का है तो तोता हरे रंग का होता है, इसलिए उसमें लिखा है, और वो बोलता है कि मैं हरे रंग का तोता हूँ फिर है पहाडों पर में रहता हूँ पहाड मतलब बच्चों परवत याद रखना पहाड मतलब परवत और पोता मतलब पोपट हूँ लिला रवनों पोपट चू हूँ परवत और रहू चू सारे फल में खाता हूँ सारे मतलब बद्धाज फल मतलब फड बद्धाज फड़ों हूँ खावू चू सारे मतलब बद्धा ओके तोता कहता है मैं सारे फल खाता हूँ किसी के हाथ ना आता हूँ कोईना हाथ मा आओ तो न थी किसी के किसी के मतलब कोईना कोईना बढ़ हाथ मा हूँ आओ तो न थी हरे रंग का तोता हूँ लिला रंग नो मूपों पर छू चिडिया घर में रहता हूँ बच्चो चिडिया घर मतलब आपको मालूम है चिडिया घर मतलब क्या होता है मतलब पक्षी घर मा रागू छू चिडिया घर यानि पक्षी घर बच्चो आप गए हो कभी चिडिया घर अगर गए होते तो आपको पता होता है इचीडिया घर में क्या क्या होता है तो बहुत सारे भिन्न भिन्न प्रकार के पक्षी हमें देखने को मिलते है देश भी देश के, हमारे देश के, कुछ रंग भी रंगी होते है किस पक्षी की आवाज थोड़ी नमसी होती है कुछ की कुछ जादा गहरी होती है ना बिन्न बिन्न अवाज वाले बिन्न बिन्न अपने रूप से अलग ऐसे कई सारे पक्षी हमें पक्षी घर में देखने को मिलते हैं ओके बच्चों डाली उपर मैं जूल जूल कर डाली उपर मूँ जूली जूलना जूलना मतलब जूल हूँ हम जूले पर पैसते हैं तो ऐसे हम जूलते हैं ना उसको जूलना बोलते हैं मतलब तोता कहता है कि मैं डालियों पर जूल जूलता हूँ मतलब ही चूँ छूँ सबका मन बहलाता हूँ बदानू जमन हूँ बहलाऊँ छूँ बदाना मन्ते खुशकरी दऊँ सबका सबका मन लव बदानू ओके बच्चो तो बच्चो एक बार फिर से हम याद कर लेते हैं कि हमने इसमें क्या पढ़ा तो ये तोते के बारे में हमने आज पढ़ा तोता क्या क्या कहता है सबसे पहले तो कहता है कि मैं हरे रुका मतलब हूँ लिला रमनो छू और वो कहां रहता है चिडियादर में फिर वो परवतों पर भी देखने को मिलता है है ना तोता अपने बारे में कुछ बहुत कुछ बताता है फिर वो भी कहता है कि वो डाली पर सुलता है येस और सबके मन को वो बहलाता है आपने देखा है ना तोता नहीं देखा कि देखा है ओके तो चलो हम देखते एक बाई तोता चलो बच्चो ये ध्यान से देखो, ये है तोते की तश्वीर, आप देखो तोता कैसा दिखता है, चलो उसकी चोच देखो, कैसी है, थोड़ी बुडी हुई है उपर से, है ना, और नाल रंकी है, चलो बच्चो वो कौन से रंका है, ये तो पूरे अगरे रंका है, चलो बच तोते को आपको ध्यान से देखना है कि तोता किस तरह दिखता है कैसा दिखता है है ना बच्चो ओके तो चलो हमने तोता भी देख लिया कि तोता कैसा दिखता है तोते के बारे में भी पढ़ लिया तो बच्चो आपको समझ में आया ना ओके तो चलो आज के इस लेशन में जो कुछ वर्ड थे जो कुछ हाड वर्ड थे वो हमने यहां पर लिखे रहें तो हम एक वर्ड से पढ़ते हैं हरा यानी लिलो रव पहाड मतलब गुजराती में परवर तोता मतलब पोपट फक्षी सारे मतलब बद्दा किसी के मतलब कोई ना चिरिया गर यानी पक्षी गर जहां भिंड़ भिंड़ प्रकाट के पक्षी देखने को मिलते हैं जूलना मतलब हीचू सबका मतलब बद्दान ओके बच्चो तो बच्चो हमने देखा तोते के बारे में पढ़ा है ना तोता भी देख लिया कैसा दिखता है तो बच्चो आपको मैं एक होमबग देती हूँ जो आपको घर पे करना है तो क्या करना है तो आपको सबसे पहले तोते की तस्वीर अपनी नोट बुक में लगानी है आपकी नौट बूक में आपको एक तोते की तस्वीर लगानी है और उपर लिखना है तोता और तोते के बारे में आपको नीचे कुछ वाक्या लिखने है हमने देखा न, मैंने आपको क्या गोला? कि देखो ध्यान से तोता किसे कैसे दिखता है उसके आखे कैसे उसके पंक कैसे है तो आपको अपने नौट बुक में तोते की तस्वीर लगानी है और तोता को ध्यान से दिखना है कि वो कैसा दिखता है ओके बच्चो तो आपको अपने 9 बुक में वो तोते के बारे में एक एक वाक्य लिखना है ओके बच्चो तो यह आपका आज का होमबग है तो आज का हमने जो कुछ भी पढ़ा वो आपको अच्छे से पढ़ना है और यार कर लेना है थैंक यू